नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। घर में छिपकली का जमीन पर रेंगना किस बात का संकेत है, आइए जानते हैं। किस तरह प्रभावित करता है आपके शरीर के विशेष हिस्से पर छिपकली का गिरना। छिपकली दिखने से कैसे प्रभावित होता है आपका जीवन, जानिए। जब हम पर कोई संकट आता है तो संकट आने से पहले भगवान हमें किसी न किसी रूप में संकेत दे ही देते हैं, लेकिन उसको समझना हम मनुष्यों के लिए इतना आसान नहीं है। आज हम एक ऐसे जीव की बात करने जा रहे हैं जिन्हें हम अक्सर अपने घरों में देखते हैं। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं छिपकली की। ये भी एक प्रकार से मनुष्य की ही देन है। जब हम पर कोई संकट आता है तो ये भी हमें शुभ अशुभ का संकेत देती है। ठंडियों का मौसम हो, गर्मियों का मौसम हो या बरसात का मौसम हो, हर मौसम में आपको छिपकली आपके घर में दिखाई देती है। खिड़की पे, आंगन पे, द्वार पे, घर के कमरों में, हर जगह आपको छिपकली दिखाई देती है और ये आसानी से दिखाई देती है। क्या आप जानते हैं कि छिपकली आपके भविष्य से जुड़ी हुई कई घटनाओं का संकेत भी आपको देती है? घर के अंदर आई छिपकली का व्यवहार आपको आपके भविष्य से जुड़े कई इशारे देती है, जो कि कई बार जानकारी के अभाव में हम पहचान नहीं पाते। लेकिन माना तो ये भी तक जाता है, माना तो यहाँ तक भी जाता है कि घर के अंदर आई छिपकली आपको भविष्य के कई संकेत देती है। दरअसल घरों में या कार्यालय में छिपकली का होना कोई नई बात नहीं है। क्या आप जानते हैं कि आपके जीवन में होने वाले फायदेमंद या हानिकारक घटनाओं के संबंध में छिपकली संकेत देती है? हम आपको बताने जा रहे हैं कि छिपकली का कौन सा संकेत आपको अपराजय होने का संकेत देती है और कौन सा संकेत ये इशारा करता है कि आप पर भारी विपदा आने वाली है। आपने कभी जमीन पर चलती हुई छिपकली तो देखी होगी, लेकिन आपने कभी इस बात पर गौर नहीं किया होगा कि इसका असर आपके भविष्य पर पड़ता है। इस तरह छिपकली जमीन पर गिरती है या चलती हुई दिखाई देती तो ये बात आपके भविष्य को और गहराई से प्रमाणित करती है। भले ही आप इस बात पर विश्वास ना करें, लेकिन छिपकली आपके सामने कुछ ऐसे संकेत लेकर आती है जो आपके जीवन पर गहरा प्रभाव डालते हैं। चलिए जानते हैं किस तरह प्रभावित करता है छिपकली का जमीन पर रेंगना और आपके शरीर के किस विशेष हिस्से पर गिरना। लेकिन दोस्तों, उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर अवश्य कर दिया करें। छिपकलियों के बीच में संभोग की बात करते हैं। अगर कोई व्यक्ति छिपकली के जोड़े को संभोग करते देख लेता है तो ये इस बात का संकेत है कि जल्द ही उसकी मुलाकात किसी पुराने दोस्त से होने जा रही है। अगर वो छिपकलियों को यानी कि झगड़ते देख लिया जाए तो समझ ले कि आने वाले समय में आपका किसी बेहद नजदीकी व्यक्ति या प्रेमी से झगड़ा होने की संभावना है। यदि खाना खाने के दौरान अगर आप छिपकली को देख लेते हैं तो ये भी बहुत शुभ संकेत माना जाता है।
लेकिन अगर आपने नया घर लिया और घर में कदम रखते ही मरी हुई छिपकली दिख जाती है तो ये बहुत बड़ा अपशगुन है। जिसका अर्थ है कि उस घर में नकारात्मक ऊर्जा विद्यमान है, जो घर में रहने वाले व्यक्ति के सेहत को प्रभावित करेगी। उस घर में, उस घर में तबीयत के बिगड़ने का सिलसिला लगातार आप पर बने रहेगा। छिपकली का दाएँ कंधे पर गिरने का अर्थ, छिपकली का दाएँ कंधे पर गिरने का अर्थ है कि समाज में आपके सम्मान और गरिमा में अत्यधिक वृद्धि होने वाली है। वहीं अगर छिपकली आपके बाएँ कंधे पर गिरती है तो ये दर्शाता है कि आपको आर्थिक हानि पहुँचने वाली है। छिपकली का पेट पर गिरना, अगर छत पर से रेंगती हुई छिपकली सीधे आकर आपके पेट पर गिरती है तो यह दर्शाता है कि निकट भविष्य में आपको विभिन्न यानी कि परेशानियों का सामना करना पड़ेगा, विभिन्न परेशानियाँ आपको झेलनी पड़ेगी। लेकिन अगर वो आपको छाती पर गिरती है तो आपका स्वादिष्ट भोजन की प्राप्ति आपको होने वाली है। छिपकली का घुटनों पर गिरना क्या दर्शाता है? अगर छिपकली आपके घुटनों को छूकर यानी नीचे गिर जाती है तो इसका अर्थ है कि आगामी भविष्य में आपका दामन खुशियों से भरने वाला है। छिपकली का गाल पर गिरना, अगर छिपकली आपके गाल, दाएँ गाल पर गिरती है तो यह दर्शाता है कि आपको जल्द ही विलास से भरा सुख जीवन मिलने वाला है। वहीं अगर छिपकली बाएँ गाल पर गिर जाए तो ये इस बात को प्रमाणित करती है कि कोई दुर्घटना घटने वाली है, इसलिए व्यक्ति को चौकन्ना रहना चाहिए। छिपकली का बाएँ कंधे पर गिरना, बाएँ हाथ से जब छिपकली नीचे उतरती है तो यह दर्शाता है कि व्यक्ति अपने करियर की ऊंचाइयों को छूने जा रहा है। साथ ही उसने उससे धन लाभ की प्राप्ति होगी, अर्जित करने वाला है। छिपकली का शरीर के यानी कि बाद हिस्से पर गिरना, यानी शरीर के ऊपरी हिस्से पर गिरना, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार अगर किसी स्त्री शरीर के बाएँ अंग पर गिरती है, अब चाहे यहाँ पर देखिए स्त्रियों के बाएँ अंग पर और पुरुषों के दाहिने अंग पर, अब यहाँ पर बाएँ अंग पर अगर स्त्रियों के गिरती है छिपकली आकर तो ये उसके लिए बहुत लाभकारी होता है। लेकिन यही अगर उसके दाहिने पर गिरे तो अशुभ माना जाता है। दोस्तों, स्त्री को जल्द ही धन का लाभ होगा अगर उसे बाएँ यानी कि अंग पर छिपकली गिरती है। छिपकली का स्त्री के शरीर के दाहिने हिस्से पर गिरना, अगर छिपकली दाएँ हिस्से पर आकर गिरती है तो इस बात को दर्शाती कि निकट भविष्य में उस स्त्री के परिवार को धन का नुकसान होने वाला है, कोई अपशगुन होने वाला है। हिंदू धर्म में ऐसे शगुन अपशगुन बहुत ही सामान्य हो चुके हैं। पहले के लोग इनके ऊपर अंधविश्वास किया करते थे, लेकिन आज की तारीख में युवा पीढ़ी जो काफी हद तक आधुनिक विचारधारा वाली है, इसलिए वो इन सब बातों पर ज्यादा भरोसा नहीं करती। खैर, ये तो आपके ऊपर है कि आप छिपकली से जुड़े हुए भ्रांतियां या वास्तविकता पर कितना भरोसा करते हैं। आज के लिए बस इतना ही। दोस्तों, अगर आपको खास जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर अवश्य करिएगा। साथ ही वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करिए। जय जय शनि।